तो दोस्तों अगर आपके पास भी OnePlus Note smartphone है और अगर आप भी issues face कर रहे हैं जो कि आप करी रहे होंगे external mic के साथ तो दोस्तों यह video specially आपके लिए ही है क्योंकि मैं इसमें आपको complete problem के साथ solution live दिखाने वाला हूँ और आपको पता लग जाएगा अगर आप एक high quality audio record करना साथ है वीडियो में तो आप वो कैसे कर सकते हैं अगर आपके पास यह बोया या कोई और high quality माइक है जो आप अपने वीडियो में यूज करना चाहते है जो आप कैसे यूज कर सकते हैं और कौन सी आप सबसे best रहेगी OnePlus Note smartphone के लिए इस purpose को fulfill करने के लिए तो दोस्तों वीडियो को फ टाइप सी एडेप्टर यूज कर रहा हूं जो कि रॉक कंपनी की तरफ से आता है आपको मैं पैकेज दिखा दूँ है यह वाला मैं अडेप्टर यूज कर रहा हूं आपको Amazon पे काफी कम मिलता है अगर आपको देखते को मिल जाए तो आप पर चेस कर सके और इस प्रड़क परस इससे वीडियो बनाना था क्योंकि मैंने इसके वीडियो की काफी तारीफ सुनी थी और वीडियो सच में काफी अच्छे और स्टेबल रिकॉर्ड कर लेता है और दोस्तों साथी साथ साथ स्टॉक कैमरा एप में हमारा एक्स्टेनल माइक करने के बाद जैसे की एक वीडियो सी दिक्कत है आपका जो 3.5 mm जैक के अडेप्टर के साथ में लगाता हूं कभी तो दोस्तों यह काम करता है और कभी यह आटोमेटिकली ही ओडियो कैप्चर करना छोड़ता मतलब जीरो ऑडियो कैप्चर करता है जैसे माई कनेक्टी ना हुआ हो तो आपकी ज दिक्कत वाला होता था इपनी महनत से वीडियो शूट कर रहे हो और आपको लास्ट में साउंड ही ना मिले तो आपका वीडियो किस काम का है तो दोस्तों इसके सोलुशन के लिए मैंने शुरू में तो इस नौट से क्याप्चर करना ही छोड़ता वीडियो क्योंकि बिना जानते हैं वीडियो बिल्कुल बेकार है उसी काम के लिए फिलाल दोस्तों मैं बताना चाहूंगा इसका बहुत ही कमाल का सोलुशन मैं लेकर आपके सामने अभी मैंने दो दिन पहले इसको अपडेट कर था उससे पहले भी मैं तीन चार वीडियो इस एप से शूट कर चु कि वह आन है या कनेक्टेड नहीं है इस एप का नाम है दोस्तों गूगल कैमरा एप और दोस्तों ये एप बिलीव मी बहुत ही बहतरी नहीं नौट के तूप क्रेट कॉलिटी और यूडियो कैप्सर करने के लिए अब मैं आपको दिखाना चाहूंगा कि इस एप में जो ज सब्सक्राइब करता है और वीडियो के साथ शांदार पिक्चर भी डिलिवर करता है और वीडियो को जानते हैं नौट कर दोस्तों फटावट से में वीडियो अप्शन पर जाता हूं और दिखे लिखा आगया स्वाइब डाउन पूर एक्सटनल माइक अब मैंने इसको एर सब्सक्राइब करते हैं और लास्ट पर ऑडियो नहीं आती तो दोस्तों प्रसुल बहुत जादा बुरा लगता है तो यह फीचर मुझे काफी कमाल के लागा और मेरे लिए सबसे ज्यादा यही है इस कैमरा एप काहला की और भी काफी ज्यादा तो दोस्तों आप जो आप स से रिकॉर्ड किया जारा है यह नौड का फर्ण फ्रेटिसिंग कैमरा है और आप देख सकते हैं यह मेरा बोया माइक कनेक्टेड है सो जो भी मेरा ऑड़ियोर हो रही है यह इसी एक्स्टेनल माइक के तुरू हो रही है तो आप ऑड़ियोक्वाल्टी का अंदाजा लगा स स्मार्टफोन की अमेजिंग वीडियो क्वालिटी का मज़ा उठाना चाहरे है तो आप भी मेरी तरह गूगल कैमरा एप का यूज करें इसके दोस्तों दो फायदा है सबसे पहला और बड़ा फायदा कि आपको पता लग जाएगा कि एक्सटरनल माइक अन है या नहीं दोस्तों गूगल कैमरा एप जो है अगर आपको फीचर मामने में रिच नहीं है तो इसा बिल्कुल भी नहीं है यह 4K में भी आपको यह वाला मौट आराम से वीडियो शूट करके देता है फ्रेंट और बैक दोनों से तो आप इसका मज़ा उठा सकते हो तो मेरे इसाब से गूगल कैमरा एप फिलाल के लिए बेस्ट एप है वीडियो रिकॉर्ड करने के लिए स्पेश्टी विट इक्स्टेनल माइक और अगर आप दोगया माइक यूज करना चाहते हो तो वो भी हावाराम से कर सकते हो दोस्तों तो आज की वीडियो में इतना है रखते है वीडि देखना चाहते हो आगे आने वाले फिचर में तो दोस्तों मिलते हैं अंगले वीडियो में तब तर के लिए बाबाए